Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं बना रही हूँ बहुत ही delicious restaurant style mutton curry, हमेशा की तरह बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करती हूँ। तो इसके लिए मैंने हाफ़ कप सरसों का तेल लिया है, दो बड़े प्याज को मैंने स्लाइसेस में काट लिया है और प्याज को मैं अच्छी तरह से फ्राई करके निकाल लूँगी। आज मैं इस मटन करी को पैन में बना रही हूँ, इसलिए मैंने पैन चढ़ा रखा है। तो ये देखिए प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं, तो इसको ऑयल को किनारे करके मैं इसे निकाल लूँगी। इसे ठंडा करके ग्राइंड करूँगी। अब इसी तेल में मैं गरम मसाले का तड़का लगा रही हूँ। तो एक तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची, दो हरी इलायची, आठ काली मिर्च और एक दालचीनी स्टिक मैंने डाला है। इसमें मैंने फिर डाल दिया अपना 400 ग्राम Mutton. तो Mutton काफ़ी तैयार है, इसमें काफ़ी चर्बी रियाज है, इसलिए मैंने और तेल ऐड नहीं किया है। अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो एक से दो टेबल स्पून और तेल इसमें ऐड कर लें। तो मैंने इसमें डाला एक छोटा चम्मच भर के नमक और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब गोश्त का पानी सूखने तक मैं इसे अच्छी तरह से भून लूँगी अदरक लहसुन के साथ। तो ये देखिए अदरक लहसुन भी भून गया, गोश्त का पानी भी सूख गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी पाउडर मसाले। तो इसमें मैंने लिया है डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर, डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर। अब पाउडर मसाले को भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब धीमी आंच पर पाउडर मसाले को भूनने दूँगी और जो ग्राइंड करने वाला मसाला है मैं उसे अच्छी तरह से ग्राइंड कर लूँगी। आँच को मैंने बिल्कुल सीम पे कर दिया है। तो जो प्याज मैंने फ्राई किया था वो, साथ ही हमने दो टमाटर, चार हरी मिर्च, छः सात बादाम और छः सात मैंने काजू लिया है। इन सबको मैं अच्छी तरह से ग्राइंड कर लूँगी। साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी ऐड कर रही हूँ। तो ये देखिए मसाले ग्राइंड हो गए हैं। अब पाउडर मसाले भी अच्छी तरह से भून गए हैं। तो इसमें मैं डाल दूँगी अपना ग्राइंड किया हुआ मसाला। इसे भी मैं तीन चार मिनट अच्छी तरह से भून लूँगी टमाटर का पानी सूखने तक। तो ये देखिए जो ग्राइंड किया हुआ मसाला है इसके साथ भी मैंने Mutton को अच्छी तरह से भून लेना है। किनारे से देखिए ऑयल सेपरेट होने लगे हैं। टमाटर भी अच्छी तरह से भून गया है। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो उसी जार में मैंने पानी लिया है, तो करीब डेढ़ गिलास मैंने इसमें पानी डाला है।
अगर आपको जल्दी है तो आप चाहें तो इस स्टेज पे इसे कुकर में ट्रांसफ़र करके दो सीटी लगा लें, आपका मटन करी रेडी हो जाएगा। तो मैं तो आज इसे पैन में बना रही हूँ तो धीमी आंच पर मैं इसे आधा घंटा करीब तीस मिनट पकाऊंगी। तीस मिनट के बाद ये देखिए हर तरफ से ऑयल सेपरेट हो गए हैं और गोश्त अच्छी तरह से गल गया है। तो Mutton में बहुत ज़्यादा गरम मसाले की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए गरम मसाला पाउडर मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। बस थोड़ा सा मैंने इसमें हरा धनिया डाला है। तो ये देखिए गोश्त अच्छी तरह से गल गए हैं। अभी मैं आपको तोड़ के भी दिखाऊंगी। और इसकी ग्रेवी का टेक्सचर देखिए कितना बढ़िया और कितना क्रीमी आया है। ये बहुत delicious बना था। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, पूरी के साथ, पराठे के साथ, जिसके साथ चाहें इसे एंजॉय करें। तो ये लीजिए मैं आपको गोश्त तोड़ के दिखलाती हूँ। ये देखिए ये कितनी अच्छी तरह से गल गया है, एकदम easily टूट रहा है। तो बस बहुत ही delicious हमारा restaurant Styl Mutton करी बनकर तैयार है। इसे एंजॉय करें। हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thanks.